नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज पीआर रियासना आपके साथ है। आज 22 जनवरी है और इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे झारखंड में हुई तमाम घटनाओं के बारे में। सबसे पहली खबर ये कि सीएम आवास घेरने जा रहे संविदा कर्मियों कर्मियों पर लाठी चार्ज, महिला समेत कई प्रदर्शनकारी घायल। झारखंड की राजधानी रांची के बिरसा चौक पर आंदोलन कर रहे चौदहवें वित्त आयोग के संविदा कर्मियों पर पुलिस ने जमकर लाठियां भांजी। संविदा कर्मी सीएम हेमंत सोरेन के आवास घेरने जा रहे थे। इस बीच पुलिसकर्मियों ने उन्हें रोका। थोड़ी सी बहस हुई। पुलिस द्वारा काफी समझाने के बावजूद जब संविदाकर्मी नहीं माने तो उन पर लाठीचार्ज कर दिया गया। इस लाठीचार्ज में महिलाएँ समेत कई प्रदर्शनकारी घायल भी हो गए। दूसरी खबर यह कि झारखंड बार काउंसिल यानी कि बार एसोसिएशन के संयुक्त सचिव पवन रंजन खत्री के निलंबन पर झारखंड बार काउंसिल ने स्थगन का आदेश जारी कर दिया है। झारखंड बार काउंसिल ने गुरुवार को रांची जिला बार एसोसिएशन के संयुक्त सचिव के निलंबन पर स्थगन का आदेश दिया है। यह छह जनवरी को बार एसोसिएशन के संयुक्त सचिव पवन रंजन खत्री और कोषाध्यक्ष अमर कुमार आपस में ही उलझ गए थे। बात हाथापाई तक पहुँच गई थी। इसके दिन इसके दूसरे दिन सात जनवरी को बार एसोसिएशन की बैठक में पवन रंजन खत्री की सदस्य सदस्यता तीन माह तक निलंबित कर दी थी, जिसके बाद उन्होंने आरोप लगाया था कि बार एसोसिएशन ने एक तरफा कार्रवाई की है। प्रारंभिक जांच के उपरांत काउंसिल ने सदस्यता निलंबित करने संबंधी आदेश पर रोक लगा दी है। साथ ही साथ यह सवाल भी एसोसिएशन से पूछा है कि किन परिस्थितियों में यह निर्णय लेना पड़ा। तीसरी खबर ये कि स्मार्ट सिटी में बनेंगे मंत्रियों के बंगले, हर घर की कीमत करीब तीन करोड़ की होगी। निर्माण डीपीआर बनाने के लिए परामर्शी कंपनियों ने गुरुवार को जुड़को के सभागार में प्रेजेंटेशन दिया। जल्द ही डिजाइन स्वीकृति कर डीपीआर बनाने का कार्यादेश दिया जाएगा। आपको बताएँ सब कुछ ठीक ठाक रहा तो झारखंड के मंत्री शानदार बंगले में रहेंगे। उनके लिए ऐसे बंगले बनवाए जाएँगे जो खूबसूरत तो होंगे ही, लग्जरियस होंगे और लैंडस्केपिंग में भरे हुए होंगे, से भरे हुए होंगे। ये बंगले yoga park, common gym, cycle पथ सहित कई तरह की सुविधाओं से लैस होंगे। दरअसल रांची स्मार्ट सिटी में प्रस्तावित मंत्रियों के बंगले की लागत ढाई करोड़ से तीन करोड़ रुपए की होगी। ये वहां करीब सात एकड़ में मंत्रियों के लिए बारह बंगले बनाए जाएंगे। बंगलों समेत पूरे परिसर का निर्माण वास्तुशास्त्र के अनुकूल कराया जाएगा। निर्माण डीपीआर बनाने के लिए परामर्शी कंपनियों ने जुड़को के सभागार में प्रेजेंटेशन दे दिया है। आपको बताएं कि अगली खबर है लालू यादव से रिलेटेड। हम सबको पता है कि लालू यादव की तबीयत बीते रात बिगड़ गई थी, जिसके बाद अब जेल मैनुअल उल्लंघन मामले में लालू के खिलाफ अब 5 फरवरी को सुनवाई होना है। सरकार ने सरकार से मांगा गया है रिवाइज्ड एसओपी। आपको बताया कि चारा घोटाला यानी कि फॉडर स्कैम में सजायाफ्ता पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के जेल मैनुअल उल्लंघन मामले में शुक्रवार को झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई होगी।
सुनवाई हुई। इस दौरान न्यायाधीश परेश कुमार सिंह की अदालत में होटल होटवार जेल प्रबंधन की ओर से जेल जेल मैनुअल पर एसओपी पेश किया गया। कोर्ट ने इसे गंभीरता से पालन करने का निर्देश देते हुए जेल प्रबंधन को रिवाइज्ड एसओपी मांगा है और कहा है कि रिम्स प्रबंधन से लालू की मेडिकल रिपोर्ट दे। और अब इस मामले में अगली सुनवाई जो है पाँच फरवरी को होगी। शुक्रवार को सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से कोर्ट को यह बताया गया कि कैदियों के अस्पताल में भर्ती होने के दौरान सुरक्षा सहित अन्य सुविधाओं को लेकर क्या प्रावधान यानी कि एसओपी है सरकार की ओर से। ऊपर महाधिवक्ता आशुतोष आनंद ने बताया कि रिवाइज्ड एसओपी गृह सचिव के पास भेजा गया है। और अब एक और खबर यह कि बीएड में दाखिले के लिए मेरिट लिस्ट जारी कर दी गई है। पहले तीन स्थानों पर छात्राएं आई हैं और ये एक बहुत ही अच्छी खबर है। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने राज्य के सरकारी व गैर सरकारी बीएड संस्थानों में दाखिले के लिए अंतिम मेधा सूची का प्रकाशन कर दिया है। अंतिम मेधा सूची का प्रकाशन में इस बार राज्य मेधा सूची में सबसे पहले तीन स्थान पर छात्राएं हैं। एकेडमिक अंकों के आधार पर तैयार मेधा सूची में पहले स्थान पर पल्लवी कुमारी, दूसरे स्थान पर सावित्री हेम्ब्रम तथा तीसरे स्थान पर अनुप्रिया रही हैं। परिषद ने मेधा सूची में इसमें कुल छिहत्तर सौ तीन सौ इकसठ अभ्यर्थियों को शामिल किया है। इससे पहले परिषद ने औपबंधिक मेधा सूची जारी की थी जिस पर आपत्तियां मंगाई गई थी। तो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। आपने तमाम अपडेट सुने झारखंड में लेकर कि आज वहाँ क्या-क्या बड़ी घटनाएं हुई हैं। आपको हम कल फिर इसी वक्त मिलेंगे झारखंड की पांच प्रमुख खबरों के साथ। तब तक के लिए हमारे साथ बने रहें। अगर आपको खबरों से है प्यार तो देखते रहे न्यूज़ पीआर। धन्यवाद।